नमस्कार साथियों, स्वागत आपका एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel RS education center पर। साथियों, वीडियो में हम बात करेंगे कि क्या राजस्थान में Horizontal Reservation के नाम पर OBC कैटेगरी वालों के साथ भर्तियों में धोखा हो रहा है, क्योंकि राजस्थान में वर्तमान में ये मुद्दा काफी गरमाया हुआ है। तो इसके बारे में इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं। इससे पहले अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि कॉम्पिटिशन एग्जाम से संबंधित हर अपडेट आपको लगातार मिलती रहे। तो साथियों, सबसे पहले बात करेंगे इस मुद्दे पर। तो सबसे पहले देखते हैं हम डीओपी, जो राजस्थान सरकार का डिपार्टमेंट ऑफ पर्सनल विभाग है, कार्मिक विभाग, उसके द्वारा 17 अप्रैल 2018 को ये लेटर जारी किया गया था, जिसमें एक्स सर्विसमैन के रिजर्वेशन के बारे में ये लेटर जारी किया गया था, जिसमें इन्होंने साफ-साफ लिखा है, तीन पॉइंट है कि पहला पॉइंट इन्होंने लिखा कि 5% जो रिजर्वेशन है इनको एक्स सर्विसमैन को स्टेट सर्विसमैन में दिया जाएगा। साथ ही जो 12.5% रिजर्वेशन है इनको, तो मिनिस्ट्रियल एंड सबऑर्डिनेट जो सर्विस है इनमें इनको 12.5% आरक्षण दिया जाएगा। साथ ही जो क्लास फोर्थ की जितनी भी सर्विस है इनमें इनको 15% रिजर्वेशन दिया जाएगा। तो ये आरक्षण की सुविधा एक्स सर्विसमैन कैटेगरी के लिए राजस्थान सरकार ने की थी। लेकिन मुद्दा यहाँ पर यह है कि OBC कैटेगरी वाले इसका विरोध क्यों कर रहे हैं। तो साथियों, इसको एक एग्जाम्पल के द्वारा हम समझने वाले हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि आप इस हॉरिजॉन्टल आरक्षण का विरोध क्यों कर रहे हैं। तो साथियों, इसका जवाब यही है कि इस हॉरिजॉन्टल आरक्षण व्यवस्था के कारण जो OBC कैटेगरी है उसका सामान्य पुरुष अभ्यर्थी जो कि भूतपूर्व सैनिक, उत्कृष्ट खिलाड़ी, दिव्यांग या महिला नहीं है, उसके लिए OBC कोटे में सीट नहीं बचती है। वास्तव में मुद्दा यह है। तो अब बात करते हैं आगे कि भूतपूर्व सैनिक का आरक्षण तो केवल 12.5% है, दूसरी तरफ जो OBC कैटेगरी है उसका आरक्षण साथियों 21% है। तो काफी अंतर है यहाँ पर देखने में। तो OBC सामान्य पुरुष को सीट क्यों नहीं मिलती, मुद्दा ये है। तो हम इसे एग्जाम्पल के द्वारा क्लियर करते हैं साथियों। तो मान लो किसी भर्ती में 100 सीट निकलती है तो उसमें 21% रिजर्वेशन है, तो 21 सीटें इसमें OBC को मिलेंगी। लेकिन साथियों मुद्दा यहाँ पर यह निकल कर आता है कि 1/3 सीटें तो महिलाओं के लिए ही आरक्षित है। तो इस 21 सीटों में से जो 7 सीटें हैं वो महिला ही ले जाती है, बची जो 14 सीटें हैं इसमें भी साथियों लोचा है। लोचा ये है कि एक्स सर्विसमैन को यहाँ पर 12.5% सीटें मिलती हैं, यानी 12.5% सीट अगर मान के चलें एक्स सर्विसमैन की, तो यहाँ पर 70% जो एक्स सर्विसमैन राजस्थान में होते हैं वो OBC कैटेगरी के ही होते हैं। अगर हम 12.5% का 70% के आसपास देखें तो साथियों 9 सीटें बचती हैं। जो एक्स सर्विसमैन है वो OBC पुरुष हेतु बची हुई 14 सीटों में से ही लेंगे। यहाँ पर एससी और एससी एसटी की जितनी भी सीटें हैं उनसे कोई भी छेड़छाड़ साथियों नहीं होती है, OBC की सीटों से ये सीटें ली जाती हैं। तो अब 14 सीटों में से अगर हम 9 सीटें और निकाल दें तो यहाँ पर कुल मिलाकर 5 सीटें ही बचती हैं। आगे फिर देखते हैं कि बची हुई 5 सीटों में से भी राजस्थान सरकार ने दिव्यांग और उत्कृष्ट खिलाड़ी हैं उनके लिए 4% और 2% यानी 6% आरक्षण की व्यवस्था कर रखी है, यानी 100 में से 6 सीटें इनके भी होगी। और इन 6 सीटों में साथियों 52% जो आबादी है दिव्यांग और उत्कृष्ट खिलाड़ी की, वो ओबीसी कैटेगरी ही है। तो अगर हम 50 परसेंट भी मान लें तो तीन सीटें तीन सीटें ये ले जाएंगे। अगर हम तीन सीट में से एक सीट इनमें महिला की मान लें तो दो सीट पर दिव्यांग और उत्कृष्ट खिलाड़ी पुरुष ओबीसी की सीटों पर साथियों चयनित होंगे। अब कितनी सीटें बची थी हमारे पास? पांच सीटें। इन पांच सीटों में से भी दो सीटें दिव्यांग एवं उत्कृष्ट खिलाड़ी ले जाते हैं। तो ओबीसी सामान्य पुरुष जो भूतपूर्व सैनिक, दिव्यांग, उत्कृष्ट खिलाड़ी या महिला नहीं है, उसका चयन साथियों कहां से होगा? जब तीन सीटें बचेंगी उसके बाद अंतिम रूप से जो सौ सीटें होती हैं जिसमें चयन होता है, आखिरी चयन होता है, उसमें ओबीसी सामान्य पुरुष तीन सीटों पर ही चयन ले पाते हैं, अर्थात तीन परसेंट ओबीसी सामान्य पुरुष जो है उसके लिए सीटें बचती है। अब यहां पर भी देखिए साथियों, अगर तीन सीटें जो बची हैं इनमें भी अगर भूतपूर्व सैनिकों की बैकलॉग की सीटें शामिल कर ली जाती हैं तो ओबीसी सामान्य पुरुष को सौ में से एक सीट पर भी सिलेक्शन नहीं हो पाता है साथियों। और ये आपको अगर एग्जाम्पल देखना है तो जो पिछली राजस्थान सरकार ने भर्ती करवाई थी राजस्थान पुलिस की, वहां पर यह देखा गया था कि राजस्थान पुलिस में ओबीसी कैटेगरी के स्टूडेंट का सिलेक्शन तक नहीं हो पाया था। यहाँ पर जो मैक्सिमम सिलेक्शन हुआ था वो एक्स सर्विसमैन कैटेगरी का ही हुआ था और इसका जो सबसे बड़ा रीजन था साथियों ये आरक्षण व्यवस्था ही थी। और अब आप आने वाली भर्तियों में भी आप देखेंगे कि जो राजस्थान सरकार ने अभी जो हाल ही में पटवारी भर्ती चल रही है, वीडियो भर्ती चल रही है, इनमें भी आप देखेंगे कि ये रिजर्वेशन व्यवस्था है ये ओबीसी कैटेगरी पर काफी भारी पड़ने वाली है। हालांकि वर्तमान में ये मुद्दा गरमाया हुआ है, तो इसके बारे में जो भी अपडेट रहेगी वो आपके साथ शेयर करेंगे। इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो में दी गई जानकारी अगर आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि कंपटीशन एग्जाम से संबंधित हर अपडेट आपको लगातार मिलती रहे। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।